नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pulkit mohan singla. स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम इस विषय में बात करेंगे कि अगर आपको आर्थिक तंगी आ रही है तो आप एक अपने रूटीन लाइफ में क्या उपाय करें जिससे आपको इस आर्थिक तंगी में कमी आनी महसूस हो जाएगी। अगर आप वीडियो में देख रहे होंगे मेरे चेहरे को, आपने देखा होगा मैंने एक haldi का तिलक लगा रखा है, क्योंकि आज guruwar है, यानी कि बृहस्पतिवार है। बृहस्पति देवता का आज का दिन बहुत माना जाता है अहम। तो बहुत सारे लोग जो आर्थिक तंगी को झेल रहे हैं, परेशानियों को झेल रहे हैं, उन्हें बृहस्पति देवता की puja और उनकी कथा आज के दिन ज़रूर करनी चाहिए। guruwar के दिन अगर वो रोज़ ऐसा करेंगे, मतलब हर guruwar ऐसा करेंगे, तो बहुत हद तक परेशानियां दूर होने लगेंगी। इस कथा में बहुत सी सावधानियां बताई गई हैं, जो अगर आप उन सावधानियों को भी guruwar वाले दिन रिपीट नहीं करेंगे तो आपको बेनिफिट होगा। फॉर एग्जाम्पल, कथा में मेनली ये कहा गया है, जिन चीज़ों से दरिद्रता आती है, गरीबी आती है, उन चीज़ों को बताया गया है, जिसमें एक साधु का रूप धारण करके बृहस्पति देवता एक महिला के पास आते हैं, एक रानी के पास आते हैं और उससे ये समझ लीजिए हेल्प मांगते हैं, भिक्षा मांगते हैं और मदद मांगते हैं, क्योंकि उन्होंने एक साधु का रूप धारण कर रखा होता है, उसका टेस्ट करना चाहते हैं। और वो महिला अपने घमंड में इतनी चूर होती है कि वो कहती है कि मेरे पास तो दान पुण्य करने का टाइम ही नहीं है, और भले ही सब कुछ जो है मेरे को तो ऐसा अवकाश हो जाए कि ऐसा कुछ हो जाए जिससे मैं आराम से रह सकूं और मुझे कोई कार्य ना करना पड़े। तो उसमें बृहस्पति देवता उसको ऐसी ऐसी चीज़ें करने को कहते हैं guruwar को, जिससे गरीबी आती है, जिससे और उनको करने से पूर्ण अवकाश हो जाता है, यानी कि पूरी तरीके से वो औरत गरीब हो जाती है, रानी से एक ये कह लीजिए एक गरीब औरत बन जाती है। तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो पहली आती है वो है कि guruwar के दिन अपने बालों को कटवाना या शेविंग करवाना। अगर कोई भी पुरुष या महिला अपने बाल कटवाते हैं guruwar वाले दिन या पुरुष शेविंग करते हैं तो इससे भी गरीबी आती है, फाइनेंशियल लॉसेस होते हैं। दूसरी चीज़ वो बताते हैं कि अगर आप Thursday वाले दिन यानी कि guruwar वाले दिन कपड़े धोते हैं तो भी गरीबी आती है। तीसरी चीज़ वो बताते हैं, अगर आप guruwar वाले दिन घर को में ये समझ लीजिए गोबर से लीपना, उस समय की ये कथा है तो उस समय में ये चीज़ बताई गई थी कि अगर आप Thursday वाले दिन घर को गोबर से लीपते हैं तो भी ऐसा होता है। चौथी चीज़ उसमें बताई गई थी, अगर मीट मांस अंडा शराब मछली का सेवन किया जाता है तो भी गरीबी आती है। और उस औरत ने क्या किया, वो सारी ही चीज़ें ट्राई की। उसने Thursday वाले दिन मीट मांस भी खाया, अपने पति को भी खिलाया, राजा को भी, उस हजामत भी बनवाई और यहाँ तक कि कपड़े भी धोए और घर को गोबर से भी लीपा। तो तीन ही बृहस्पतिवार यानी कि तीन ही Thursday हुए थे कि वो पूर्ण अवकाश हो गया, यानी कि वो गरीब हो जाती है। तो कहीं ना कहीं ये जो चीज़ें हैं, हम अपने इस कलयुग में आज के टाइम में इनको इतना मानते नहीं हैं, हम इनको ऑर्थोडॉक्स समझते हैं, पर कहीं ना कहीं बहुत लोग जो आर्थिक तंगी से ग्रसित है, अगर वो Thursday की Thursday नॉनवेज खाना बंद कर दें, लिकर पीना बंद कर दें, कपड़े धोना बंद कर दें या Thursday को बाल कटवाना बंद कर दें, तो उनको बहुत हद तक अपनी लाइफ में बेटरमेंट देखने को मिलेगा। फाइनेंशियली आपको एकदम से आपको देखने को मिलेगा कि जो नुकसान आपकी लाइफ में हो रहे हैं कि पैसा आया कहीं भी खर्च हो गया, उल्टी सीधी जगह नुकसान में चला गया, कोई वैसे लॉस हो गया, तो वो चीज़ें नहीं होंगी, आपको पैसा बरकत होने लगेगा, बचने लगेगा। इसके अलावा इसमें कथा में ये भी बताया गया है कि Thursday वाले दिन आप पीली चीज़ों का सेवन करें जिससे शुभता आती है, धन आता है, पैसा आता है। उसमें पीली चीज़ों में क्या हो गया, मेनली बेसन हो गया, चने की दाल हो गई, चने की दाल से बेसन बनता है, तो चने की दाल का अगर आप सेवन करते हैं, बेसन का सेवन करते हैं, केले का सेवन करते हैं, पीली चीज़ों का सेवन करते हैं, बेसन की मिठाई हो गई, कोई बर्फ़ी हो गई, लड्डू हो गए, तो ये आपके लिए शुभता क्रिएट करेगा, आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगा। और इसके अलावा इस दिन भगवान की उपासना करना बहुत ज़रूरी है। श्री vishnu जी की उपासना करने से भी धन लाभ होगा, अपने आप माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे होने लगेगी। तो Thursday वाले दिन vishnu जी की उपासना ज़रूर करें, उनके समक्ष घी का दीपक जलाएं और आप चाहें तो vishnu जी के अनेक नामों का सुमिरन कर सकते हैं, आप श्री Jagdish hare जी की आरती कर सकते हैं, तो इससे भी आपको आर्थिक तंगी में बहुत हद तक आपको लाभ मिलने लगेगा। इसके अलावा इसमें कथा में एक महिला के विषय में भी बताया गया है, जब भगव जब इसमें जब राजा होता है, जब वो गरीब हो जाते हैं राजा रानी, तो बेसिकली जो राजा होता है वो चला जाता है दूसरे शहर में अपने आप को सरवाइव करने के लिए, क्योंकि जहाँ राजा था वहाँ गरीब हो गया तो वहाँ काम कैसे करे, शर्म की बात है। तो अगले शहर में चला जाता है जहाँ उसे कोई जानता नहीं है, वहाँ वो लकड़हारा बन जाता है, लकड़ियाँ तोड़ता है, काट के बेचता है, जिससे उसका गुजारा हो सके। अब वहाँ पे भी वो बहुत ज़्यादा बुरे हाल में होता है। तो यहाँ क्या होता है, जो रानी होती है वो अपनी बहन के पास अपनी नौकरानी को भेजती है, क्योंकि रानी तो थी तो उसके पास सर्वेंट्स तो थे, हालांकि भले ही गरीब हो गई पर फिर भी दासी उसके पास थी। दासी को भेजती है कि तू बहन से कुछ मांग ला, कुछ खाने पीने को, जिससे हमारा काम चल जाए। उस समय समय उसकी बहन puja कर रही होती है बृहस्पति देवता की, तो वो कोई जवाब नहीं देती। तो यहाँ कथा में एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट बताई गई है कि जिस टाइम आप कथा कर रहे हो तो अब आपको ना किसी से बोलना है, ना उठना है, ना कोई भी चीज़ का कम्युनिकेशन करना है। आपका पूरा कंसंट्रेशन सिर्फ कथा पे होना चाहिए, उससे ऊपर नहीं। अगर आप उठते हैं, बोलते हैं, तो आपको उसका कथा का फल नहीं मिलेगा। तो जिस टाइम वो दासी जाती है रानी की बहन के पास मदद मांगने, उस टाइम उसकी जो बहन होती है वो कथा सुन रही होती है, तो वो उठती ही नहीं है। कई दफ़ा दासी बोलती है कि मुझे तुम्हारी बहन ने भेजा है, मेरे लिए पाँच सेर बेसन दे दो। तो बेसिकली बेसन मांगने हो गई होती है, बार बार कहती है मुझे बेसन दे दो, बेसन दे दो, पर वो कुछ भी नहीं बोलती। तो दासी को बुरा भी लगता है कि शायद ये मुझे इग्नोर कर रही है, मेरे का जो है उपहास कर रही है। तो वापस आती है, रानी को कहती है कि तुम्हारी बहन तो बड़ी आदमीन है, बहुत ज़्यादा मतलब गंदी है, घमंडी है, और मैंने उससे इतनी बारी कहा कि मुझे बेसन दे दो, पर उसने कोई जवाब तक नहीं दिया। तब वो भी दुखी होती है रानी, वो कहती है कि जब बुरे दिन आते हैं तो कोई सहारा नहीं करता, अच्छे बुरे बुरे का पता आपत्ति में ही लगता है, ये हमारा भाग्य का दोष है। तो इधर उस रानी की बहन देखती है कि अरे मैं इस मेरी बहन की दासी आई थी और मैं कुछ नहीं बोली तो उसे बुरा लगा होगा। तो वो अपनी कथा को समाप्त करके, कंप्लीट करके वहाँ जाती है और वहाँ जाके बाकायदा अपनी बहन से कहती है कि मैं बृहस्पति देवता की कथा कर रही थी और इस वजह से मैं जवाब नहीं दे पाई, और अगर तुम बेसन लेने आई थी तो मेरा मन कह रहा है कहीं ना कहीं तुम्हारे घर में बेसन रखा होगा। जब वो अंदर जाके देखते हैं गड़ा बेसन का मिल जाता है। तो वो अपनी बहन उसकी ऑटोमेटिकली फिर उससे पूछती है कि तुम ऐसा क्या करती हो जिससे तुम में आर्थिक तंगी नहीं होती, धन बना हुआ है। तो वो कहती है कि guruwar वाले दिन तुम्हें चने की दाल और गुड़ ये भगवान को अर्पित करने हैं और प्रार्थना करनी है और घी का दीपक जलाना है, वो भी केले की जड़ में। तो Thursday वाले दिन ये उपाय वो बताती है। तो उनके पास तो इतने पैसे भी नहीं बचते कि वो बाजार से गुड़ या चना खरीद सके। तो वो क्या कहती हैं, गुड़ घुड़साल में जाती हैं जहाँ पे घोड़े रखे जाते हैं। अक्सर आपने सुना होगा घोड़ों को चना और गुड़ खिलाया जाता है। तो जो भी वहाँ पड़ा हुआ होता है, घोड़ों ने खाया, जो गिर गया, वो सारा वो बीन लाती हैं और उससे बृहस्पति देवता की पूजा करती हैं, घी का दीपक जलाती हैं केले के पेड़ के नीचे और बाकायदा चने की दाल और गुड़ अर्पित करती हैं भगवान को। तो यहाँ क्या देखा देखने को मिला कि भगवान सिर्फ भाव के भूखे हैं। उन्हें पता है कि उसकी हालत ऐसी है कि वो नहीं परचेज कर सकती। तो भगवान ने इस चीज़ का बैर नहीं माना कि भाई अरे ये तो घुड़साल से उठा के लाई है तो झूठा होगा या घोड़ों ने का झूठा होगा, खाया हुआ होगा या गिरा हुआ होगा। तो भगवान ने वो चीज़ नहीं देखी, भगवान ने सिर्फ उसकी इंटेंशन देखी, उसकी श्रद्धा देखी और उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो उसको एक्सेप्ट करके उसकी प्रार्थना को ऑटोमेटिकली भगवान क्या करते हैं, बृहस्पति देवता या हमारे गुरु देवता, कि वो सीधा जाते हैं राजा के पास और वहाँ पे भी वो साधु का रूप धारण करके जाते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि जो रानी होती है, इससे जब प्रसन्न हो जाते हैं तो इसके लिए खाना भी लेके आते हैं, बहुत सुंदर खाना लेके आते हैं पीले रंग का। तो दासी कहती है रानी को कि कोई साधु आए हैं, खाना लेके आए हैं। तो वो कहती है क्यों मेरा मजाक उड़ाती है, हमें कौन खाना देने आएगा। तो कहती है नहीं आए हैं, हम दोनों के लिए लाए हैं। तो वो खाना खाती हैं और याद कर रही होती है अपने पति को, रो रही होती है, परेशान होती है। भगवान देखते हैं चीज़, बृहस्पति देवता। तो इधर वो राजा रो रहा होता है दूसरे शहर में, परेशान होता है, कहाँ राजा कहाँ एक लकड़हारा बन के रह गया। तो भगवान वहाँ जाते हैं साधु के रूप में और कहते हैं कि यहाँ इस सुनसान जंगल में किस चिंता में बैठे हो, मुझे बताओ। तो फिर वो कहते हैं कि भाई अपनी पूरी कथा बताते हैं कि मैं ऐसे ऐसे गरीब हो गया और यहाँ लकड़ियाँ जो है मुझे चुग के बेच के अपना गुजारा करना पड़ रहा है और मैं मेरे पास इतने पैसे भी नहीं है कि मैं ये भी पता लगा सकूँ कि मेरी बीवी कैसी है और मेरे राज्य में क्या चल रहा है, क्या है, मेरे पास इतना धन भी नहीं है। तो भगवान कहते हैं तुम चिंता मत करो, ये सब हुआ है बृहस्पति देवता के रुष्ट होने से, क्योंकि तुम्हारी पत्नी ने ऐसे कार्य किए। तो एक चीज़ हमें और पता लगती है कि जैसे पति पत्नी जब सात फेरे ले लेते हैं, शादी कर लेते हैं, एक दूसरे से बंधन हो जाता है, एक फैमिली हो जाती है तो अगर एक फैमिली मेंबर गलती करता है तो उसका असर दूसरे पे भी पड़ता है। यानी कि पत्नी की की हुई गलती का असर पति पे भी पड़ता है और पति की गलती का असर पत्नी पे भी। और यहाँ पे एक गलती पति भी करता था, वो शिकार खेलने वन को गया हुआ था Thursday वाले दिन, यानी अगेन वो किसी की हत्या कर रहा था, जानवरों की हत्या कर रहा था। ये भी इसके भी विरुद्ध है भगवान। तो इस चीज़ का दंड भी उसको मिला। और पत्नी ने जो कहा कि भाई मैं तो किसी को दान देना ही नहीं चाहती, क्योंकि अगर आप सिर्फ खुद के बारे में सोच रहे हो कि सिर्फ मैं ही मैं खाऊं, मैं किसी का भला ना करूं, तो धन कभी भी संचय नहीं होगा, धन कभी भी बढ़ेगा नहीं। धन तभी बढ़ता है जब उसमें से कुछ ना कुछ धन भंडारे के लिए, दान के लिए निकलता रहता है। इसीलिए मैंने पहले एक वीडियो में आपको कहा था कि जो भी आप कमा के लाते हैं डब्बा बना लीजिए, डब्बा दान पुण्य के नाम का बना लीजिए। उस आप जितने भी कमाते हैं रोज़ उस अपनी जब भी आपकी तनख्वाह आती है उसमें पैसे ज़रूर डालिए, चाहे सौ रुपये डालिए पर ज़रूर डालिए। और जब वो सारा इकट्ठा हो जाए तो उससे को उसका अच्छा सा कोई ढंग का सा भंडारा कर दीजिए, किसी भी शुभ दिन कर दीजिए। तो ऐसा अगर आप करते रहेंगे आपका धन बढ़ता रहेगा। तो ये बहुत पावरफुल रेमेडी है, छोटी मोटी रेमेडी नहीं है। तो इसमें भगवान यही बताने का प्रयास करते हैं कि उसमें रानी क्या कहती है कि मेरे पास तो टाइम ही नहीं है कि मैं तुम्हारे को कुछ दान में भी दूँ, और मेरे को तो मेरे मैं तो चाहती ही नहीं कुछ भी ये करना। और भगवान उसको मौका भी देते हैं, उससे पूछते हैं कि अगर तुझे धन और चाहिए और धन मिल जाएगा, तुझे पुत्र मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। वो कहती है मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मतलब पहली जो है सब मेरे पास मेरे बस की नहीं, क्योंकि उसके अंदर एक कमी और होती है, आलस्य से भरा हुआ होता है। अब जो बहुत ज़्यादा आलसी होगा ना, वो चाहे उसके घर में ये समझ लीजिए आग लग रही हो, चाहे उसके घर में कुछ ही हो रहा हो, उसे कोई परवाह नहीं, वो पड़े हैं बस। बहुत से फैमिली मेम्बर होते हैं शराब पी रहे हैं, घर के जेंट्स हैं पड़े हैं, घर में रोटी नहीं है खाने को, झगड़ा हो रहा है, कलेश है, बच्चे स्कूल नहीं गए हैं, पत्नी के पास ढंग के कपड़े नहीं हैं, घर में खाना बनाए के नहीं है, कोई परवाह नहीं, किसी से लेना देना नहीं। ऐसी जवान लड़के निकल आते हैं, बाहर आवारागर्दी से घूम रहे हैं, सो रहे हैं, पूरे दिन सो रहे हैं, माँ बाप अपने एड़ियाँ घिस रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो जो भी कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो सिर्फ आलस में पड़ा है, कुछ नहीं कर रहा, भाई एज आपकी हो गई है तो समझ सकते हैं कि अब आपके शरीर में जान नहीं है, आप थके हुए हो, एज्ड हो, आपको आराम करना चाहिए। पर अगर आपकी यंग हो आप और उसके बाद भी आप कुछ नहीं करते तो कहीं ना कहीं बृहस्पति देवता भी इससे रुष्ट होते हैं और दरिद्रता आती है, तरक्की रुकती है, क्योंकि एक फैमिली मेम्बर कंट्रीब्यूट ही नहीं करेगा फैमिली की ग्रोथ में, तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ पे फुल स्टॉप लग गया तो ऑटोमेटिकली उस साइड से तरक्की आपकी लाइफ में नहीं आएगी। तो इसमें ये चीज़ भी एक देखने को मिलती है जो ईरानी किया करती थी।
तो फिर भगवान जो है जब प्रसन्न हो गए, उस रानी को खाना दे दिया, राजा के पास पहुंच गए, तो राजा से कहा कि भाई अभी भी वक्त है, तुम कथा करना शुरू करो, मैं तुम्हारी सारी गरीबी दूर कर दूंगा। तो वो कहते हैं कि मेरे पास तो पैसे नहीं है, मैं अपने लिए जो लकड़ी बेचता हूँ उससे मैं खाने का सामान अपने लिए ले आऊँ, वही बहुत है, कथा कहाँ से करूँगा। तो भगवान कहते हैं बृहस्पति देवता कि तुम चिंता मत करो, इस बारी जब तुम लकड़ी बेचने जाओगे तो तुम्हें पहले से भी ज़्यादा धन मिलेगा, जिससे तुम कथा भी कर लोगे और बृहस्पति देवता की कथा का सामान भी आ जाएगा और भोजन भी कर लोगे। तो फिर वो जाता है, धन ज़्यादा मिलता है, खाना भी खाता है, कथा भी करता है, तो भगवान खुश हो जाते हैं, तो उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट देते हैं फाइनेंशियली। फिर क्या होता है, जब फाइनेंशियली बेनिफिट मिलता है तो वो अपने रिलैक्स हो जाता है कि चलो अब तो पैसा आने लगा, क्या परवाह है किसी की। जो हम सब लोग करते हैं कि पैसा आ रहा है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तो भगवान को क्यों याद करना, तो वही वो गलती करता है। फिर जब नेक्स्ट Thursday आता है, यानी कि बृहस्पतिवार आता है, तो वो पूजा करना यानी कि कथा करना भूल जाता है। इससे बृहस्पति देवता नाराज़ हो जाते हैं। तो आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है, अगर आप कथा का आरंभ करते हैं तो हर Thursday आपको कथा करनी ही है। अगर आप कथा नहीं करोगे, किसी Thursday आप भूल जाओगे करना, तो आपको नुकसान भी होगा। तो भूल जाता है कथा करना, तो उसको दंड देते हैं भगवान। कैसे दंड देते हैं कि वहाँ पे कोई एक राजा होता है जिस शहर में वो गया होता है काम करने, तो वो ये एक घोषणा करा देता है कि सभी लोग मेरे यहाँ खाना खाने आएंगे रात का, और जो कोई भी बंदा अपने घर में आग नहीं जलाएगा। अगर जिसने भी आग जलाई खाना बनाने के लिए, उसे फांसी की सज़ा दी जाएगी। तो सब लोग खाना खाने जाते हैं, तो ये लकड़हारा जो राजा था, एक लकड़हारा बन गया, ये भी जाता है। तो खाना खाने लगता है तो रानी की दृष्टि, वहाँ की रानी की दृष्टि उस खूंटी पे पड़ती है जहाँ उसका हार लटका हुआ था। हार नहीं होता वहाँ पे, तो सोचती है इसी ने चोरी किया होगा, क्योंकि उसके लिए तो ये लकड़हारा है, गरीब आदमी है। तो उसको अपने उनसे बुला के, दरबार वाले जो भी उनकी सिक्योरिटी वगैरह होती है, उनको बुला के उसको अंदर बंद कर देते हैं जेल में। तो जब वो अंदर बंद कर दिया उन्होंने, तो वो बहुत तड़पता है, परेशान होता है, मैंने क्या ऐसा किया जो मेरे साथ ऐसा हो गया। तब बृहस्पति देवता प्रकट होते हैं दोबारा। तब वो कहते हैं कि अरे मूर्ख, तूने कथा नहीं करी जिस कारण तेरी दशा हुई, तो इसलिए अब मैं तेरे को चार पैसे दे रहा हूँ जो तुझे दरवाजे पे पड़े मिलेंगे जेल के, और तू कथा कहना। तो यहाँ एक चीज़ भगवान ने और कही, ये बताया कि आप कथा करने के लिए जो विधि विधान साधन लगते हैं, कुछ भी सामान लाना लगता है, वो धन से लगता है, धन राशि से। तो धन का भी अगर आप कहते हैं ना, बहुत लोग ये उपाय करते हैं कि अगर आप कोई सामान किसी को डोनेट नहीं कर सकते तो पैसे का दान कर दो किसी भी गरीब को, तो वो चीज़ भी काउंट होती है एज पॉजिटिव कर्मा। या आप कोई भी पूजा पाठ करते हो, कुछ करते हो, उसमें जैसे दक्षिणा चढ़ाई जाती है, भगवान के आगे फल फ्रूट रखे जाते हैं, दक्षिणा भी रखी जाती है, तो उसका भी विधान बताया गया है। तो चार पैसे रखते हैं तो वो कथा कहता है। तो फिर उसके बाद भगवान उस वहाँ के राजा के सपने में आके कहते हैं कि जिस आदमी को तूने जेल में बंद कर दिया है ना, वो निर्दोष है, रानी का हार उसी खूंटी पे लटका हुआ है, तो उसको छोड़ दे। अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मैं तेरे राज्य को नष्ट कर दूंगा। अब जहाँ राज्य को नष्ट करने की बात आ गई तो ऐसा सपना, भयानक सपना देखा उस राजा ने। वो सुबह उठा, एकदम डर गया वो। उसने तुरंत फिर जाके खूंटी चेक की, चेक की उसमें हार मिला, तो उसने तुरंत फिर उसको छोड़ा। अब उसको ग्लानि भी हुई, भाई मैंने एक शरीफ आदमी को अंदर बंद कर दिया। तो उसने बताया मैं वहाँ का राजा हूँ, ये वो हूँ। तो उसको अच्छे कपड़े वपड़े पहनाए दिए ताकि वो अपने घर जाए तो ढंग के कपड़े पहन के जाए। तो यहाँ भी भगवान ने क्या किया, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। फटे पुराने हाल में अपने राज्य में वापस जाता तो कितनी उसकी जगह सही होती। तो एक रात वो जेल में ज़रूर रुका, पर अगले दिन उसको खूब अच्छे सुंदर वस्त्र आभूषण मिले उस राजा के द्वारा, तब वो अपने घर गया। अब उसको भी समझ आ गया कि उसे बृहस्पति देवता की उपासना करनी है अगर उसको अपना धन ऐश्वर्य बनाए रखना है। तो जब वहाँ पे अपने घर पहुँच जा रहा था तो रानी को खबर मिली कि राजा आ रहे हैं। तो इधर रानी भी अमीर हो चुकी थी, क्योंकि रानी रेगुलरली बृहस्पति देवता की पूजा कर रही थी, तो उसके पास इतना धन आ चुका था कि वो अमीर हो चुकी थी। और उसको ये सद्बुद्धि भी आ चुकी थी कि मुझे धन सिर्फ अपने लिए यूज़ नहीं करना, औरों की भलाई के लिए भी करना है। तो उसने बहुत सारे कुएं बनवाए, तालाब बनवाए, बावड़ी बनवाई। पहले ये सब बनवाए जाते थे, बावड़ी वगैरह नहाने के लिए, पानी के सोर्स के लिए कुएं बनवाए जाते थे लोगों के लिए। और जो है उसने स्कूल बनवाए, बगीचे बनवाए। तो ये भी एक सत्कर्म में आता है। अगर आप किस कहीं पे भी वाटर का कोई भी सोर्स देते हो, ये भी एक अपने आप में उपाय है पानी की, क्योंकि आज हम कलयुग की बात कर रहे हैं तो कुएं वगैरह तो पॉसिबल नहीं है। तो अगर आप पानी की टंकी कहीं पे लगा देते हो जिससे लगातार लोगों को पानी मिले, या किसी के लिए आप पेड़ पौधे लगा देते हो किसी भी खाली स्थान पे, या गार्डन बना देते हो, या स्कूल खोल देते हो, या मंदिर बनवा देते हो, तो ये बहुत बड़े सत्कर्म में काउंट होते हैं। इसके बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं आपको ओवरऑल अपनी लाइफ जर्नी में। तो वो आता है तो रास्ते में आता है तो बहुत उसको आश्चर्य होता है कि अरे इतने सारे मंदिर, भवन, कुएं, तालाब, बावड़ी किसके? सबने कहा ये तो रानी और बादी के हैं। तो यहाँ क्या देखने को मिला कि दासी ने भी कथा करी, जिससे दासी को भी धन की प्राप्ति हुई। तो वो उसने भी सत्कर्म में अपने धन को लगाया ताकि उसको भी आगे मोक्ष मिल सके। तो आ, आते हैं तो फिर तुरंत ताव में तलवार निकालते हैं, कहते हैं बताओ ये धन तुम्हें कहाँ से प्राप्त हुआ? तो वो कहती है ये धन हमें बृहस्पति देवता की पूजा और उपासना से प्राप्त हुआ। तो राजा इतना ज़्यादा प्रभावित होता है, खुश होता है भगवान की कृपा से कि अब दोबारा राज्य में अमीरी आ गई, सब कुछ हो गया, कि वो कहता है कि लोग तो हफ्ते में एक बार ही बृहस्पतिवार के दिन यानी कि Thursday वाले दिन कथा करते हैं, मैं दिन में मैं रोज़ कथा करूँगा और दिन में तीन बारी। तो आप देखिए उसकी डिवोशन।
तो कथा इतनी करने की वजह से उसके अंदर इतनी पावर्स जनरेट हो जाती हैं कि उसके अंदर हीलिंग कैपेबिलिटी पैदा हो जाती है दूसरों को हील करने की। अब बृहस्पति देवता क्या है? मैच्योर प्लैनेट हैं, एक एक नॉलेज के प्लैनेट हैं जो आपको नॉलेज देते हैं, वो देवता हैं, ज्ञान देते हैं, आपको ज्ञान हर चीज़ का देते हैं। और यहाँ तक कि जिनके आठवें में गुरु होता है कुंडली में, इन लोगों को सिद्धियाँ प्राप्त हो जाती हैं। You know अगर आप कोई भी सिद्धि करोगे, अगर आपके आठवें में बृहस्पति है और आप कोई साधना करते हो, सिद्धि करते हो, बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। मौत का घर है, यहाँ बृहस्पति देवता आ गए, बड़ी बड़ी साधनाएँ आपकी सफल हो जाएंगी, साक्षात भगवान के दर्शन तक हो जाएंगे। इतने पावरफुल होते हैं बृहस्पति देवता। तो पूजा उपासना उनकी करने से उसके पास पावर्स आने लग गई। तो उसने एक दिन सोचा कि चलो अपनी बहन के यहाँ हो आते हैं, मिले आते हैं, बहुत दिन हो गए। जा रहा होता है बहन से मिलने के लिए, तो रास्ते में देखता है कि कुछ लोग एक मुर्दे को ले जा रहे होते हैं। तो उन्हें कहता है कि मेरी कथा सुन लो, क्योंकि उसकी तो हैबिट है तीन बारी कथा करने की। अब अक्सर जब कथा कही जाती है तो ये भी होता है कि कोई ना कोई उसको सुने भी। हालांकि ये ज़रूरी नहीं है कि कोई सुनने वाला भी आपके पास हो, आप अकेले भी हो तो भी आप कथा कर सकते हो। तो लोग कहते हैं अरे भाई कैसा आदमी है तू, हमारा तो आदमी मर गया है, इसे कथा की पड़ी है। तो कुछ बोलते चलो कथा भी सुनेंगे। तो वो कथा कहने लगा, लगता है कथा आदि हिलती, कथा आदि हो जाती है जब उसकी, तो मुर्दा हिलने लगता है। कथा जब पूरी हो जाती है मुर्दा खड़ा हो जाता है। तो सब वो हैरान रह जाते हैं कि अरे भाई तो बहुत पावरफुल आदमी पहुंचा हुआ कि इसने मुर्दे को भी खड़ा कर दिया। आगे जाता है तो देखता है किसान खेत में हल चला रहा था। तो राजा उसे कहता है मेरी कथा सुन ले, क्योंकि उसको तो दूसरी बारी की अपनी कथा सुनानी है, तीन बारी कथा करता है। तो वो कहता है कि जब तक तेरी कथा सुनूंगा चार हरिया जोत लूंगा, जा अपनी कथा किसी और को सुना। तो यहाँ उसने क्या किया कि प्यार से उस चीज़ को मना नहीं किया, उसने निरादर किया कि जा अपनी कथा किसी और को सुना। तो जैसे ही राजा हटता है उसके पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है किसान के। तो जैसी उसकी माँ रोटी लेके आती है और देखती है कि वो दर्द में करा रहा है, तो वो कहती है कैसे अचानक दर्द हो गया। तो वो कहता है कि एक राजा आया था, उसने कहा मेरी कथा सुन ले, आ, उसने मैंने मना कर दिया तो मेरे पेट में दर्द होने लगा। तो फिर वो समझ जाती कि हाँ इसने तो भगवान का निरादर किया है। तो पीछे पीछे भागती है राजा के कि अपनी कथा तू मेरे खेत पे चलो और वहाँ सुनाओ। वो जाके सुनाते हैं, पेट का दर्द ठीक हो जाता है। तो भगवान ने एक चीज़ और बताई है, अब बहुत लोग फिल्मों में क्या दिखाते हैं, टीवी सीरियलों में, कि भगवान क्षमा कर देते हैं, वो कभी सज़ा नहीं देते। बहुत गलत कॉन्सेप्ट है ये। दे हमारे अंदर जो गुण आए हैं, एक घमंड, गुस्सा, नाराज़गी, अहम की लड़ाई, हमारे को किसी ने क्यों ऐसे कह दिया, हमारा अपमान क्यों हुआ, हमारी तारीफ़ क्यों नहीं हुई, हमें इज्जत नहीं दी तो हम क्यों जाएं शादी में, हर चीज़ जो हमारे अंदर ही जो अहम है ना, जो सम्मान की भूख है, ये हमारी खुद की उपज नहीं है। हम सब उन भगवान, ईश्वर, देवी देवताओं के जितने भी उनके जो भाव हैं वो सब हम में सम्मिलित हैं, हमारे अंदर हैं। तो देवी देवता बहुत जल्दी नाराज़ होते हैं। यहाँ मैं भगवान की बात नहीं कर रहा, यहाँ मैं शिव जी जी की बात नहीं कर रहा, vishnu जी की बात नहीं कर रहा, ब्रह्मा जी की बात नहीं कर रहा, यहाँ मैं देवी देवताओं की बात कर रहा हूँ। And specially the planets in our kundli, जो हमारे कुंडली के ग्रह होते हैं इनकी, तो इनके से जुड़े हुए जो देवी देवता होते हैं बड़ी जल्दी दूषित हो जाते हैं, नाराज़ हो जाते हैं, मतलब दंड देने पे उतारू हो जाते हैं। बहुत सी ऐसी देवियां भी हैं जो दंड देती हैं अगर आप गलती करते हो तो। हम ये भाव उन्हीं में से हमारे अंदर आया है कि मान अपमान का। तो यहाँ पे उसने अपमान किया तो उसके पेट में दर्द हो गया, जब जाके कथा की तो ठीक हो गया। पेट में क्यों दर्द हुआ? गुरु बृहस्पति देवता जो हमारी पूरी बॉडी होती है उसमें जो पेट है इसको पूरे को कंट्रोल करते हैं। तो जिनका गुरु खराब होता है इनको थायराइड होना, लीवर की बीमारी होना, कैंसर होना, बहुत ज़्यादा मोटापा होना, ये होता है, आंतों की समस्या होना, पूरा मतलब पेट का जो हिस्सा होता है ना वो आपको प्रॉब्लम देता है अगर गुरु देवता आपके जो है नेगेटिव चल रहे हैं तो। तो कथा कहता है ठीक हो जाता है किसान, वो अपनी बहन के यहाँ राजा पहुंच जाता है। वहाँ देखता है कि सब लोग भोजन कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ और देखने को मिली है कि सबसे पहले भगवान का नाम लिया जाना चाहिए, उसके बाद भोजन करना चाहिए। नहा धोने के बाद भगवान का पहले नाम लो एंड फिर भोजन करो, जिससे बरकत आती है। आज का युग बिल्कुल उल्टा हो गया, लोग सुबह लेट उठते हैं, पहले कुछ खाते हैं और उसके बाद नहाने जाते हैं या नहाते ही नहीं हैं और भगवान का नाम तो लेते ही नहीं है, दूर से मंदिर को यूं दिखाया बस हमने भग गए, ये चल रहा है। तो यही चीज़ उसमें बताई गई है कथा में, इतनी प्राचीन कथा में। तो वो कहते हैं कि कोई ऐसा मनुष्य जिसने कुछ ना खाया हो तो वो मेरी कथा सुन ले। तो बहन कहती है राजा की कि भैया ये देश तो ऐसा ही है, यहाँ सभी लोग सर्वप्रथम भोजन करते हैं, पहले कुछ खाते हैं फिर ही कोई काम करते हैं, तो यहाँ तो कोई ऐसा आपको नहीं मिलेगा। पर उसे फिर याद आता है किसान का घर है जहाँ पे तीन रोज़ से किसी ने भोजन नहीं किया है, तो वहाँ उसका लड़का बीमार भी होता है किसान का, तो वो भेज देती है राजा को अपने भाई को कि आप वहाँ चले जाओ, वहाँ कथा सुना दो जाके। वो जाके वहाँ कथा गाते हैं और उसके बाद किसान का जो लड़का है वो ठीक हो जाता है। तो राजा की बहुत प्रशंसा होती है क्योंकि हीलिंग पावर्स बृहस्पति ने दे दी कि जैसी वो कथा कहेगा कोई ना कोई कोई ना कोई बेनिफिट किसी ना किसी को किसी ना किसी रूप में मिलेगा। तो उसके बाद राजा बहुत दिन रह लिया होता है, फिर वो अपनी बहन से कहता है हम अपने घर को जाएंगे और तुम तैयार हो जाओ। बहन अपनी जो है सास से कहती है, सास कहती है चली जा, परंतु किसी लड़के को मत ले जाइए क्योंकि तेरे भाई को औलाद नहीं होती है। तो यहाँ दिखाया राजा रानी के कोई भी बच्चा नहीं था, और पहले के ज़माने में भी और आज भी जिनकी औलाद नहीं होती है उनको अपशगुन मानते हैं, बुरा मानते हैं, नेगेटिवली उनको ये कह लीजिए कि कमेंट करते हैं। उस टाइम में और भी ज़्यादा था ये।
तो बहन कहती है कि मैं तो चलूँगी घर, पर बच्चे नहीं जाएंगे। तो वो कहता है अगर बच्चे ही नहीं जाएंगे तो तुम भी जाके क्या करोगी। तो बहुत दुखी होता है, घर आता है अपने वापस राज्य में, अपनी पत्नी से कहता है निर्वंशी राजा है, हमारा मुंह देखने का धर्म नहीं है। तो पत्नी कहती है भगवान ने हमें सब कुछ दिया है बृहस्पति देवता ने, तो औलाद भी अवश्य देंगे। तो नवे महीने बाद एक सुंदर पुत्र पैदा हो जाता है। तो यहाँ क्या दिखाया, अगर आप बृहस्पति देवता आपसे खुश हो जाते हैं तो अगर आपके मन में कोई दुख भी है कि कोई कमी भी है और आप उससे परेशान हैं, तो वो कमी भी भगवान अपने आप पूरी कर देते हैं। तो वो अपनी, वो कहता है अपनी वाइफ से कि नारी बिना भोजन करे रह सकती है, बिना कहे नहीं रह सकती, मेरी बहन आए कुछ मत कहना, ताना मत मारना उसको। पर पत्नी तो पत्नी आए, जब तक सुना नहीं लेंगी कैसे मज़ा आएगा, वो भी ननद। तो जब वो आती है जो है बधाई लेके कि बच्चा हुआ है, तो वो कहती है कि घोड़ा चढ़ को तो नहीं आई, गधा चढ़ी आई। तो वो कहती है कि भाभी मैं अगर इस प्रकार नहीं कहती तो तुम औलाद कैसे मिलती, बृहस्पति देव ऐसे ही हैं, जैसी मन में कामनाएं होती है सभी को पूरा कर देते हैं। तो अगर आप बृहस्पति देवता की पूजा करते हैं और मन में कोई दबी कमी है, कामना है कि जैसे मेरे किसी की औलाद की है, किसी की घर की है, किसी की जीवन साथी की है, तो उन्हें भी सीक्रेटली भगवान पूरा कर देते हैं। तो ये पूरी जो है कथा है, तो उसमें एंड में बोला जाता है जय हो बृहस्पति देवता, आपकी कृपा हम सब पे बनी रहे। और एंड में Jagdish hare यानी कि हमारे vishnu भगवान जी की आरती की जाती है। तो इस तरीके से अगर आप हर Thursday कथा करेंगे, कथा की किताब बृहस्पति देवता की किताब आपको इजीली मिल जाएगी कहीं भी बुक स्टोर पे, और आप उसको कीजिए। आप यूट्यूब पे भी बहुत कथाएं होती हैं, आपने जो मैंने अभी आपको पूरा बताया कथा ही आपको समझाई है, पूरी कथा ही आपको बताई है। आप इसको भी अगर बार बार सुन लेंगे तो Thursday वाले दिन तो समझ लीजिए आपकी कथा हो गई। तो इस दिन ज़रूर आप केले का एक पेड़ अपने घर में लगा लीजिए गमले में, और उसमें आप चने की दाल भीगी हुई कटोरी में, पानी में भीगी हुई, और गुड़ जो है पानी में भीगा हुआ, वो वहाँ पे आप जो है अर्पित कीजिए केले की जड़ में, और एक घी का दीपक जला दीजिए और इस कथा को आप पूरी को अच्छे से बोल लीजिए। उस टाइम आपने उठना नहीं है, पूरी कथा कंप्लीट करनी है। और उसके बाद केले के पेड़ में पहले ही आप चने की दाल, गुड़ और दीपक जला के आप इस कथा को पूरा करिए। ऐसा रोज़ आप करें, हर Thursday सॉरी करेंगे, रोज़ तो राजा की तरह करना बड़ा डिफ़िकल्ट है। आप हर Thursday कर लेंगे तो भी आप देखेंगे कि आर्थिक परेशानी आपकी दूर होने लगेंगी। और नॉनवेज खाना नहीं है इस दिन, कपड़े धोने नहीं है, बाल कटवाने नहीं है, शेव करनी नहीं है, और घर में जो है किसी के साथ बुरा व्यवहार नहीं करना, और ज़्यादा से ज़्यादा पीला भोजन करना है। आप देखेंगे आपकी लाइफ बेटर होने लगेगी। तो बृहस्पतिवार की कथा ज़रूर कीजिए। और मैंने कथा की है आज, मैं हर Thursday करता हूँ और मुझे अपने बहुत इससे आनंद आता है। तो मेरे को तो कंठस्थ है पूरी कथा, और क्योंकि पूरे जीवन भर करी है, तो आप भी अगर आप करेंगे तो आपको भी कंठस्थ हो जाएगी।
इसको आप ज़रूर कीजिए और इसका लाभ प्राप्त कीजिए। बोलो बृहस्पति देवता की जय। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और एक कथा सुन के आपको अच्छा लगा होगा। और हाँ, haldi का तिलक ज़रूर लगाना है Thursday वाले दिन, क्योंकि भगवान को haldi बहुत प्रिय है, पीला रंग विशेष तौर पे प्रिय है। तो इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। whatsapp पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं 8130331007 पे dhuni के लिए या protection locket के लिए या nariyal के उतारों के लिए। और वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। आपके सारे कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ, ये कई दफ़ा नहीं हो पाता कि हर एक पे रिप्लाई करो, आप समझ सकते हो इतनी ज़्यादा पूरे दिन का प्रेशर होता है काम का। पर हाँ, आई रीड एवरी कमेंट। मुझे मज़ा आता है जब आप तारीफ़ करते हो। आखिरकार तारीफ़ का भूखा तो हर कोई होता है, मैं भी हूँ कि आपका प्यार मिले, आपकी तारीफ़ मिले। तो जो है इसी तरह सुनते रहिए, प्यार देते रहिए। मैं हूँ आपका दोस्त Pulkit mohan singla।